दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Longtermshares LTS में स्वागत है। आज हम पहले दो कमेंट्स लेंगे और एक बेहतरीन मल्टीबैगर स्टॉक के बारे में चर्चा करेंगे जो कि केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करता है और अभी भले ही उसमें बहुत गिरावट है या केमिकल के पूरे सेक्टर में गिरावट है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस समय ध्यान दिया गया और चार से पाँच सालों का अगर आप टारगेट करते हैं तो बहुत बड़ी धनराशि बन सकती है। उसका कारण है कि अभी ये स्मॉल कैप कंपनी है और अगर देखिए न्यूली लिस्टेड भी है और जब से लिस्ट हुई है बहुत बेहतरीन रिटर्न बना के दिए हैं, वो भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम कमेंट लेते हैं यहाँ पे अनिल कुमार साहब का। हमने एक वीडियो बनाया था यहाँ पे shoonya by finasia का, उस पर एक कमेंट आया कि वॉच लिस्ट से स्क्रिप्ट डिलीट कैसे करते हैं। तो बड़ा सिंपल है। तो जैसे ही हम shoonya by finasia ऐप को लॉगिन करते हैं, उसके अंदर हम जाते हैं वॉच लिस्ट में अपने। अब यहाँ से हमें जो है स्क्रिप्ट को डिलीट करनी है। तो आप देख रहे होंगे जो भी वॉच लिस्ट है उसके ऊपर आपको एक पेंसिल का निशान मिल रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी स्टॉक्स हैं उनकी लिस्ट आ जाती है। अब किसी भी स्टॉक को आपको डिलीट करना, मान लीजिए H D F C bank को जो सबसे ऊपर है उसके राइट साइड में एक बटन है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वो हट जाता है और फिर आप डन करेंगे, हो जाता है। तो इस तरीके से आप किसी भी स्टॉक को वहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और दूसरा जो कमेंट है यहाँ पे शुभम जी का, इन्होंने पूछा है कि सर सबसे जो लो brokerage वाला कोई डीमैट अकाउंट हो तो प्लीज़ सजेस्ट कीजिए। तो आज हम उसी पे चर्चा करेंगे। उससे पहले चलिए मैं आपको, जो लोग प्रतीक्षा कर रहे हो कि वो कौन सा ऐसा स्टॉक है, तो हम उस पर पहले डिटेल्स में जान लेते हैं। उसके बाद हम बताएंगे आपको एक बेहतरीन ट्रेडिंग ऐप के बारे में जिसमें से आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। ये जो स्टॉक है इसका नाम है यशो इंडस्ट्री। यहाँ पे देखिए दोस्तों, नोटिस कीजिए कि रेवेन्यू ब्रेकअप में अगर आप देखेंगे यशो इंडस्ट्री के, तो क्वार्टर टू पिछले वर्ष में अगर आप देखते हैं 26% रेवेन्यू था कंज्यूमर केमिकल्स में और 74% था इंडस्ट्रियल केमिकल्स में, जबकि इस वर्ष के क्वार्टर टू तक 20% रह गया है कंज्यूमर केमिकल्स में और जो इंडस्ट्रियल केमिकल्स है उसमें बढ़ोतरी हुई वो हो गया है 80%, यानी कि 134 करोड़ का पिछले वर्ष के क्वार्टर में था जो रेवेन्यू और इस बार हो चुका है 190 करोड़ का। काफ़ी अच्छी खासी बढ़ोतरी यहाँ पे देखने को मिली है। उसी तरीके से हम रीजन वाइज देखते हैं तो देखिए इंडिया से जो 31% है इस बार, पिछले बार था 35%। यूएसए में देखिए 32% हो गया, जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 26%, यानी कि बढ़ोतरी है। यूरोप में देखते हैं तो 23% का जो है रेवेन्यू मिलता है, जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 22%। रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड रह गया 14%, जो कि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 17%। अच्छा खासा एक्सपोर्ट बढ़ा है, बस वही समस्याएं थोड़ी सी हमें लगता है कि इस कंपनी में फिर से ना देखने को मिल जाए। हालांकि अभी तक देखने को नहीं मिला है कि यूरोप और यूएसए दोनों जगह जहां महंगाई चरम पे थी, तो उस वजह से थोड़ा सा वहाँ पे डिमांड अगर स्लो हुई तो इस कंपनी को झटका लग सकता है, लेकिन अभी कुछ कह नहीं सकते, आने वाले क्वार्टर्स में बिल्कुल हमें पता चल जाएगा। लेकिन एक अपॉर्चुनिटी भी है कि ऐसी छोटी कंपनियां अगर फल फूल रही हैं तो हमें लगता है कि अच्छा खासा पैसा बन सकता है। कंज्यूमर केमिकल्स में देखते हैं तो एरोमा केमिकल्स हो गया, जैसे flavours and fragrances, agro chemicals, pharmaceuticals products हो गए जैसे pain relief, cold, cough formulation, इन सब कामों में प्रोडक्ट्स काम आते हैं। Personal care products like toiletries and cosmetics, dentifrices जैसे ओरल केयर प्रिपरेशंस हो गया including toothpaste, tooth powder and mouth wash. जो फूड एंटीऑक्सीडेंट है उसमें आ गया edible oils, confectioneries and food stuff, animal feed, vitamin premix and and nutraceuticals. Industrial chemicals में जिस प्रकार से रबर केमिकल्स में हो गया, टायर, कन्वेयर बेल्ट्स हो गया, ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स हो गए, इस तरीके के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं ऐसा कि आप देख सकते हैं। लुब्रिकेंट्स में जैसे कि hydraulic, turbine engine and gear oils, metal working fluids and greases. और स्पेशलिटी केमिकल्स में आ जाते हैं stabilising for acrylics, printing ink, coatings, UPR resins and fibre composite resins, cross linkers for the thermoplastics और intermediates for active pharmaceutical ingredients and bulk drugs and agrochemicals. तो काफ़ी अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन है इस कंपनी का। स्टॉक प्राइस है जो है 1600 के आसपास है, लेकिन market कैपिटल देखिए सत्रह सौ अट्ठानवे करोड़ की ही, यानी कि बहुत छोटी कंपनी है, 10 की फेस वैल्यू भी है। 2018 में लिस्ट हुई थी। हाई लो देखिए काफ़ी अच्छी खासी करेक्ट भी हो चुकी है, करीब इक्कीस रुपए का हाई बनाते हुए अभी 1600 के आसपास चल रहा है। एक वर्ष में ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट के रिटर्न है, जो कि जिन्होंने छः महीने पहले निवेश किया उनको फाइव परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं, जबकि बड़ी-बड़ी अगर आप कंपनियां देखेंगे तो वो कम से कम आधी हो चुकी हैं, यहाँ पे काफ़ी तगड़ा लॉस बना के दे रही हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर देखते हैं 25 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू 8.57 का, डिलीवरी इसकी 40% के आसपास है। डिविडेंड भी पे करती है इतनी छोटी कंपनी। और अगर देखें रिटर्न, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है कि जब से भी ये लिस्ट हुई है 2018 से 2023, 5 वर्ष हो ही गए हैं, तो 60 मंथ्स में अगर किसी ने 1 लाख रुपए लगाए हैं तो उसका पैसा बन चुका है 16 लाख से ज़्यादा का, यानी कि एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर ये है। अगर हम देखते हैं साल दर साल कुछ ग्रोथ अगर टॉप लाइन बॉटम लाइन में देखते हैं तो बेहतरीन नज़र आ रही है। आप देखिए कोविड का समय अगर हम छोड़ दें इस बीच का, तो आप देखिए प्रॉफिट भी अच्छी खासी, प्रत्येक वर्ष प्रॉफिट अच्छा खासा निकल के आ रहा और सेल्स में भी ज़बरदस्त ग्रोथ निकल के आ रही है। सबसे अच्छी बात जो है ध्यान देने वाली बात है कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, प्रमोटर्स के पास होल्डिंग जो है सबसे शानदार है, 71.60% है। लेकिन कुछ चीज़ें आपको नोटिस करनी है कि इतनी छोटी कंपनी में देखिए एफ आई एस भी थोड़ी सी, क्योंकि छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप की है, एंट्री लेना शुरू कर दिया है इन्होंने। 0.8% यहाँ पे जो है होल्डिंग दिखाई दे रही, बाकी जो है रिटेल एंड अदर्स हैं, छोटी बड़ी हर प्रकार की पार्टियाँ। लेकिन आप गौर करेंगे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है कि 70%, फिर यहाँ पे 70.84%, फिर 71% यहाँ पे अपनी होल्डिंग खुद वो इंक्रीज कर रहे हैं। अब जैसे कि ये देखते हैं सितंबर से दिसंबर के मध्य में तो 71.54% होल्डिंग से हो गई 71.60%। लोगों की होल्डिंग तो घट रही है, लेकिन ऐसे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग स्ट्रांग हो रही है, तो इसका मतलब है कि कंपनी के प्रमोटर को पता है कि उसकी कंपनी की वैल्यू क्या है फ्यूचर में आने वाले समय में। तो ये रहा दोस्तों आज का बेहतरीन स्टॉक। मुझे लगता है कि प्रत्येक गिरावट में जो भी आप चाहें अपनी रिसर्च के अनुसार financial Adviser के माध्यम से इस स्टॉक पे और भी विचार विमर्श करने के पश्चात आप स्थिति बना सकते हैं एक लंबी अवधि के लिए। मुझे लगता है कि फ्यूचर में जिस प्रकार का इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न बना के आपको मिल सकता है जब भी केमिकल इंडस्ट्रीज़ के अच्छे दिन आएंगे। तो आइए अब चलते हैं, हम जान लेते हैं Shoonya by Finvasia बेहतरीन प्लेटफॉर्म के बारे में,
जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद आपके लिए हो सकता है।
brokerage फ्री रहेगी। फ्री brokerage के साथ साथ stocks, future and options, ETF, bonds आदि में ट्रेड और इन्वेस्ट कर सकते हैं Shoonya by Finvasia का प्लेटफॉर्म यूज करके। फिनवेशिया एक फिनटेक कंपनी है जिसकी शुरुआत 2009 में हुई थी, जिन्होंने इंडियन stock market के लिए अपना brokerage फ्री प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है जिसका नाम है शून्य। सिर्फ brokerage ही नहीं, यहाँ पर account opening and annual maintenance charges भी बिल्कुल फ्री हैं, यानी कि ज़ीरो। इसका मतलब है कि हर तरफ से बचत ही बचत। Shoonya by Finvasia SEBI approved broker हैं और ये कंपनी हर ऑर्गेनाइजेशन में रजिस्टर्ड है, जैसे कि NSE, BSE, MCD, NCDEX, CDSL etcetera. इन्हें आरबीआई से एनबीएफसी का लाइसेंस भी प्राप्त है, तो आप सोच सकते हैं कि कितना सिक्योर प्लेटफॉर्म होगा। दोस्तों, आप जब किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इक्विटी बाय या सेल करते हैं या फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं या करेंसी और कमोडिटी में ट्रेड करते हैं, तो सब जगह आपको brokerage देनी पड़ती है, पर Shoonya by Finvasia पर इन सब ट्रेड्स पर brokerage बिल्कुल ज़ीरो है। इसके अलावा दोस्तों, आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी CommissionFree. Trading करते हुए बस आपको ये गवर्नमेंट चार्जेस पे करने होते हैं। तो आइए एक बार उस पर नज़र डाल लेते हैं। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में अगर आप एक सिंगल ट्रेड लेते हैं तो आपको सिर्फ कितना चार्ज पे करना होता है। जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, brokerage का कोई भी चार्ज ऐड नहीं हुआ है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं शून्य में, जैसे कि आप बल्क बास्केट ऑर्डर्स अगर आप करते हैं, जीटीटी ऑर्डर्स हो गया, कवर ऑर्डर्स हो गया, अगर आप ब्रैकेट ऑर्डर लगाते हैं, ऑर्डर स्लाइसिंग ऑप्शंस आ गया, इक्विटी एसआईपी हो गई, hedge margin benefits at order level हो गया, stock pledging and EDS facilities मिल जाती हैं आपको यहाँ पे। इस पे अकाउंट ओपन करना बहुत ही आसान है, कुछ ही मिनट्स में आप अपना एप्लीकेशन सबमिट कर पाएंगे। बस आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और आपकी वहां पे ऑनबोर्डिंग जर्नी स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपको कोई परेशानी भी आती है तो आप डायरेक्ट Shoonya by Finvasia के लाइव सपोर्ट से हेल्प ले सकते हैं। दोस्तों, आप रोज़ाना ट्रेड करते हैं तो सोचिए साल में आप यहाँ से हज़ारों रुपए brokerage बचा सकते हैं। I hope दोस्तों आपको कि ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लगी होगी। साथ ही Shoonya by Finvasia जो प्लेटफॉर्म है ये brokerage बचाने में आपकी काफ़ी मदद करता है। आपके अगर कोई प्रश्न या सुझाव हो तो ज़रूर हमें आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। Thank you for watching this video friends.